कि दोस्तों आज मैं आपके लिए एक थ्रीवेज के फ्लैट लेके आया हूं जो पांडो नगर की लोकेशन में है और यह काफी स्पेसियस फ्लैट है यह इसकी एंट्री है यह ड्रॉइंग एरिया कि यह 130 गज में बना हुए है इसका सूपर एरिया 130 गज और पेपरों में 115 गज यह कोमन एरिया इसके साथ ही सामने किच्छन है इधर फर्स्ट बैट्रॉम सेकेंड बैट्रॉम और यह कोमन टोयलेट और यह थर्ड बैट्रॉम तो फिर्स्ट हम थैड़ बैट रूम में चलते हैं इसके साथ आपको अटैच बालकनी है और यह टोटल फ्लैट साइज है आप देख सकते हैं डबल बेट डलने के बाद भी काफी स्पेस है यह 2014 की बिल्डिंग है 7 साल पुरानी बिल्डिंग है यह एल साइड का है यह और गली भी करीब 20-25 फिट की दोनों चोड़ी गली है यह इसका फर्स्ट बालकनी अब मैं आपको दिखा दूँ इसके साथ अटैच एक अटैच तो नहीं है कोबन टॉलेट है काफे बड़ा है इस पेसियस है और इसी के साथ ही है सेकेंड बेडरूम सेकेंड बेडरूम में भी आपको अटैच वर्ड्रोग एंड विंडो और बालकनी तीन हो है आप देख सकते हैं डबल बेड डला हुआ है उसके बाद भी आपको काफी अच्छा इस्पेस मिलता है प्रोपर वेंटिलेशन है और यह वर्ड्रोग और इसके साथ यह आपकी बालकनी है बालकनी को कवर किया हुआ है दोस्तों यह सेकेंड फ्लोर का फ्लैट है पांड़ो नगर में काफी अच्छे लोकेशन में है और यह आपका मॉडिलर किचन यह फ्रीज का स्पेस है साथ में यह प्रोपर वेंटिलेशन के साथ ही आपका मॉडिलर किचन है और अभी मैं आपको थर्ड बैडरोम में ले चलता हूँ यह है आपका थर्ड बैडरोम थर्ड बैडरोम के साथ विंडो है और वरट्र रॉप बनी हुए है और इसमें आप कि देख सकते हैं इस पेस यह करी 15 भाई 15 के रूम है और इसके साथ अटेश्ट टॉलेट है कि इसमें आपको लिफ्ट और एक ओपन कार पार्किंग है एक अच्छा एंड इस्पेशियस फ्लैट अगर आप 130 गज या उससे नियरवाई साइज में फ्लैट सर्च कर रहे हो तो यह आपके लिए पर्फेक्ट उप्शन है और काफी कम बजेट में आई यह साइड विजिट के लिए दोस्तों आप मेरे दीवे नमबर पर कॉल कर सकते हो और कोई और क्वेरी हो तो आप कमेंट या कॉल में बता सकते हो थैंकि दोस्तों